पहले लोग सड़कों पे कचरा किया करते थे, नदियों में कचरा डाला करते थे, लेकिन अब उन्होंने जगह बदल दी है। अब उनका नया अड्डा हो चुका है OTT प्लेटफॉर्म्स, क्योंकि इन OTT प्लेटफॉर्म्स पर ऐसी ऐसी घटिया फ़िल्म आ रही है जिसको देखने के बाद आप सच में पागल हो सकते हो, आप सच में मेंटल ट्रोमा में जा सकते हो। ऐसी ऐसी फ़िल्में हैं जिनको देखने के बाद आपकी आंख में से मोतिया बिंदु हो सकता है, खून के आँसू निकल सकते हैं। ऐसी घटिया फ़िल्में इन OTT प्लेटफॉर्म पर आ चुकी है और एक OTT प्लेटफॉर्म पर ऐसे ऐसे घटिया फ़िल्म मेकर्स का कब्जा हो चुका है जो रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। एक के बाद एक के बाद लगातार फ़िल्मों की लड़ी लगा दे रहे हैं और हम कंफ्यूज हो चुके हैं कि किस फ़िल्म को चूज करें और किसको ना चूज करें। आज मैंने एक ऐसी घटिया फ़िल्म को देखा है जिसका नाम है pyaar ishq aur possession। ये एक इतनी फालतू पिक्चर है, क्यों ऐसा दिमाग आपको यह खराब करती है, ये जानने के लिए आप ये वीडियो में शुरुआत से लेकर अंत तक बने रहिए। फ़िल्म की कहानी की अगर हम बात करें तो लक्ष्य एक पेंटर होता है, लेकिन वो अपने उसूलों का पक्का है। वो अपनी पेंटिंग्स को बिकाऊ नहीं समझता। उसकी पेंटिंग्स की कीमत करोड़ों में जाती है, लेकिन वो उसको बेचना नहीं चाहता। उसकी जो वाइफ है पलक, वो पैसा कमाना चाहती है, लेकिन लक्ष्य के उसूलों की वजह से वो पैसा नहीं कमा सकती। ऐसे में उसको बहुत ज्यादा गुस्सा आता रहता है। अलीशा नाम की एक लड़की है जो बहुत ही बड़ी बिजनेस टाइकून है, वो लक्ष्य से प्यार कर बैठती है और पलक को एक ऑफर देती है कि वो लक्ष्य को छोड़ दे और उसको वो 10 करोड़ का ऑफर देती है। तो क्या पलक उस ऑफर को एक्सेप्ट करती है या नहीं, ये जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों इस फिल्म का रिव्यू मैं आपके लिए एक लाइन में करना चाहूँ तो मैं इतना ही कहूंगा, घटिया। ये फिल्म इतनी घटिया है, इतनी वाहियात है, जिसको देखने के बाद मुंह से गाली निकल रही है। ऑनेस्टली कह रहा हूँ, ये रिव्यू अगर नहीं होता तो मैं इसको 10 गाली ऑलरेडी दे चुका होता। इतनी वाहियात तरीके से इस फिल्म को बनाया है, इस फिल्म का डायरेक्शन, इस फिल्म की कहानी, इस फिल्म का परफॉर्मेंस, सब कुछ घटिया है। इस फिल्म में देखने लायक कुछ भी ऐसी चीज नहीं है। मतलब इस फिल्म के जो एक्टर है वो तो बी ग्रेड एक्टिंग कर ही रहे थे, साथ में इस फिल्म का जो डायरेक्शन है, फिल्म के जो सीन है, सब कुछ बी ग्रेड लेवल का है। इस फिल्म को देखा नहीं जा रहा था, सच में आंख में मोतिया बिंदु हो गया था, ऐसा ही लग रहा था। मुझे तो समझ में नहीं आता कि ये जो फिल्म मेकर्स है जो अपनी फिल्मों को बना के रख देते हैं कि कभी अपनी फिल्मों को नहीं देखते। ऐसी घटिया फिल्में अगर ऑडियंस देखेगी तो क्या सोचेगी, ऐसा उनको समझ में नहीं आता, एक विचार भी नहीं आता। अपनी फिल्मों को एक बार तो देखे तो सही, तब जाके उनको पता चलेगा कि कैसी कैसी घटिया फिल्में ये लोग बना के रखते हैं। ये फिल्म इतनी वाहियात है, इतनी पकाऊ है, ओवर एक्टिंग से भरी हुई है और फिल्म का डायरेक्शन सच में सुलाने वाला है। ये फिल्म देखने के बाद सच में आप पागल हो जाओगे, तो ऐसी फिल्म को से दूर ही रहना, ऐसी फिल्म को छूने की हिम्मत बिल्कुल भी मत करना। फिर भी आपको ऐसी घटिया फिल्म को देखना है तो ये फिल्म आपको शेमारू नाम के OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी और इसकी जो लेंथ है वो 2 घंटे के आसपास है। सच में महावाहियात ये फिल्म है। मैं इस फिल्म को दूंगा 0 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपको रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलते हैं। जय श्री राम।